जय हिंद, नमस्कार, स्वागत करता हूं अपने सारे दोस्तों का Guru Ghantal में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए Lord Curzon, जो हमारे हिंदुस्तान के वायसरॉय थे, फ्रॉम 1899 टू 1905 उनका कार्यकाल था, उसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर आया हूं कि इनके कार्यकाल के दौरान क्या-क्या हुआ। सबसे पहला सवाल के दोस्तों, ये तो आप लोगों ने अभी अभी पढ़ ही लिया कि Lord Curzon कब से कब तक हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल या कह सकते हैं वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे। 1899 टू 1906, 1899 टू 1905, 1898 टू 1907, 1897 टू 1906। सही उत्तर है 1899 टू 1905। 1899 से लेकर 1905 तक Lord Curzon ने सर्व किया as governor general and viceroy of India. अगला सवाल के दोस्तों कि 1899-1900, मतलब जैसे ही इनका कार्यकाल शुरू हुआ, 1899-1900 के साल में हमारे हिंदुस्तान में फेमाइन आया, जिसको हिंदी में कहते हैं अकाल। और हिंदुस्तान के कई सारे इलाकों में यह अकाल आया, like Agra, Awadh, Bengal, central provinces, Rajputana, Gujarat etcetera, मतलब और भी कई सारी जगह थी। तो हिंदुस्तान के लोग उसको बोलचाल की भाषा में, मतलब उस फेमाइन को, उस अकाल को बोलचाल की भाषा में क्या कहते थे? पचपनी अकाल, छप्पनिया अकाल, सत्तावनी अकाल, none of the above. Sorry दोस्तों, तो इसको छप्पनिया अकाल कहा जाता था। क्यों? क्योंकि रोमन कैलेंडर के अकॉर्डिंग वो साल था 1899-1900 का, ठीक है। लेकिन इंडियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग वो साल था विक्रम संवत 1956, 56, इसीलिए उसको छप्पनिया अकाल कहा गया। 56, छप्पन सुना ही होगा अब तक, छप्पन, छप्पन इंच का सीना, ठीक है। तो विक्रम संवत 1956। अगला सवाल के दोस्तों, अब फेमाइन खत्म हो गया, अकाल जब खत्म हुआ तो 1901 में Lord Curzon के द्वारा एक फेमाइन कमीशन बनाया गया ताकि जो अकाल आया था 1899-1900 में उसको रिव्यू किया जा सके। आपको बताना है उस फेमाइन कमीशन का अध्यक्ष कौन था या किसके नाम पर वो फेमाइन कमीशन था? Sir Anthony McDonald, sir Colin Scott Moncrieff, sir Andrew Fraser या विलियम हंटर। इसका सही उत्तर के दोस्तों सर एंथनी मैकडोनल्ड, ये अध्यक्ष थे उस फेमाइन कमीशन के जिसको Lord Curzon के द्वारा बनाया गया था छप्पनी अकाल को रिव्यू करने के लिए। इसके बाद दोस्तों एक इरिगेशन कमीशन भी बनाई गई थी।
क्योंकि भाई सिंचाई की सुविधा नहीं थी तभी तो अकाल पड़ा, बारिश नहीं हुई, किसान के पास पानी अवेलेबल नहीं, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी घुस गई, सब खत्म, गर्त में चली गई। तो बताना है कि ये जो इरिगेशन कमीशन है जिसको बनाया गया था Lord Curzon के द्वारा, आफ्टर फेमाइन, पोस्ट फेमाइन, उस इरिगेशन कमीशन का नाम क्या था या किसकी अध्यक्षता में, चेयरमैनशिप में वो इरिगेशन कमीशन बनाई गई थी Lord Curzon के द्वारा। सर एंथनी मैकडोनल्ड ये तो हो नहीं सकते क्योंकि ये तो फेमाइन कमीशन के अध्यक्ष थे। इसका सही उत्तर है दोस्तों सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रीफ, इन्होंने उस इरिगेशन कमीशन की अध्यक्षता की थी। अगला सवाल है दोस्तों, Lord Curzon के द्वारा 1902-3 के दौरान एक पुलिस कमीशन भी बनाया गया था ताकि हिंदुस्तान का जो डोमेस्टिक इंटेलिजेंस है उसके बेसिक स्ट्रक्चर को डेवलप किया जा सके। ये सीआईडी वगैरह का कॉन्सेप्ट यहीं से निकल कर आया। इसका सही उत्तर क्या होगा? ये दोनों तो हो नहीं सकते because ये फेमाइन कमीशन के साथ थे और ये इरिगेशन कमीशन के साथ थे। इसका सही उत्तर है दोस्तों सर एंड्रू फ्रेजर, ये उस पुलिस कमीशन के अध्यक्ष थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें से वो कौन थे? देखिए Lord Curzon ने जब 1905 में बंगाल का विभाजन किया, उसके पहले 1903 में यह डिक्लेयर कर दिया गया था कि आने वाले समय में बंगाल का विभाजन होगा। तो हिंदुस्तान में Swadesi Movement, बॉयकॉट मूवमेंट, इसकी शुरुआत हो गई थी, ठीक है। तो Swadesi Movement को प्रोपोगेट करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए उसके आइडियाज को स्वदेश बंधव समिति, इसका निर्माण किसने किया था? स्वदेश बंधव समिति, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले या अश्विन अश्विनी कुमार दत्त। इसका सही उत्तर है अश्विनी कुमार दत्त ने निर्माण किया था किसका? स्वदेश बंधव समिति का, ताकि Swadesi Movement के आइडिया को लोगों तक पहुंचाया जा सके। नेक्स्ट, Swadesi Movement जब चल रहा था 1906 में, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? क्योंकि हर साल कांग्रेस की अपनी एक मीटिंग होती थी हिंदुस्तान के अलग-अलग इलाकों में। तो उस साल 1906 जब Swadesi Movement हो रहा था, चल रहा था हिंदुस्तान में, तो प्रेसिडेंट कौन था इंडियन नेशनल कांग्रेस का? दादा भाई नौरोजी। ये इसका करेक्ट उत्तर गए, बाकी ये तीनों इनकरेक्ट गए। 1906 कलकत्ता में, तब वो कोलकाता नहीं, तब वो कलकत्ता कहलाता था। ओके दोस्तों, अगला है कि The Tribune newspaper की शुरुआत किसने की थी? Who promoted Swadeshi movement in Punjab through the Brahmo leaning group which began the Tribune newspaper? Punjab में Swadesi Movement के आइडियाज को प्रमोट करने के लिए किसने इनमें से द ट्रिब्यून न्यूज़पेपर की शुरुआत की थी? सुंदरलाल, लाला लाजपत राय, लाला हरकिशन लाल, इसका करेक्ट उत्तर है। काली शंकर शुक्ल, ये इनकरेक्ट है। लाला हरकिशन लाल ने द ट्रिब्यून न्यूज़पेपर की शुरुआत की थी। न्यूज़पेपर, समिति, ऑर्गेनाइजेशन, इनके ऊपर क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। तो द ट्रिब्यून न्यूज़पेपर की शुरुआत की थी लाला हरकिशन लाल ने। इनमें से आपको बताना है अनुशीलन समिति के फाउंडर कौन थे। कलकत्ता में यह समिति बनाई गई थी, ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी ड्यूरिंग Swadesi Movement. आपके सामने आपके ऑप्शन गए Promotha Mitra, Barindra Kumar Ghosh, Jatindranath Banerjee, all of the above. इसका सही उत्तर है ये सारे के सारे फाउंडर रहे हैं अनुशीलन समिति के। अब मेरा आप लोगों से एक सवाल है, अनुशीलन समिति की इस्टेब्लिशमेंट किस ईयर हुई थी? आपको ईयर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। अगला सवाल है दोस्तों कि जब हमारे देश में 1905 में बंगाल का विभाजन कर दिया गया, Swadesi Movement की शुरुआत हो गई, तो 1905 में जो आईएनसी का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन था, वो बनारस में हुआ। आपको बताना है कि बनारस में इसकी अध्यक्षता किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले, अब्दुल हलीम गजनवी, बाल गंगाधर तिलक या सतीश चंद्र मुखर्जी। इसका सही उत्तर है दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले। याद रखिएगा 1905 का सेशन बनारस में हुआ था, 1906 का सेशन कलकत्ता में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नेहरू जी ने, जो कि हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहता हूं, 1907 सूरत स्प्लिट, सूरत सेशन को इसकी अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी घोष ने। रास बिहारी घोष ने, याद रखिएगा रास बिहारी बोस भी थे, रास बिहारी घोष भी थे। अक्सर लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और गलती कर देते हैं, गलती मत कीजिएगा। नेक्स्ट, एक्सट्रीमिज्म, गरम दल, इसकी शुरुआत 1905 से क्यों हो गई? ग्रोथ ऑफ द एजुकेशन, क्योंकि पढ़ाई लिखाई का माहौल अब बनने लगा था हिंदुस्तान में, पढ़ाई लिखाई ग्रोथ कर रही थी। Dissatisfaction with the growth of moderates, moderates हमेशा अंग्रेजों के साथ पैसिफिकेशन की पॉलिसी लेकर चलते थे, जिससे कहीं ना कहीं एक्सट्रीमिस्ट सेटिस्फाइड नहीं थे। Reaction to increasing westernisation, westernisation, western सोच हमारे देश में बहुत तेजी से इंक्रीज कर रही थी।
Reactionary policies of Curzon, Curzon की जो पॉलिसीज थी वो अब बर्दाश्त के बाहर हो रही थी लोगों के। तो ये चारों के चारों ऑप्शन सही हैं एक्सट्रीमिज्म के उदय की, जो कि 1905 में शुरू हुआ। अगला सवाल के दोस्तों, इनमें से कौन एक्सट्रीमिस्ट नहीं थे? बिपिन चंद्र पाल, अरबिंदो घोष, बाल गंगाधर तिलक या गोपाल कृष्ण गोखले? इसका सही उत्तर है गोपाल कृष्ण गोखले, ये मॉडरेट्स थे। याद रखिएगा, लाल बाल पाल और अरबिंदो घोष ये एक्सट्रीमिस्ट थे। मैं बता देता हूं, एक सेकेंड, एक सेकेंड रुकिएगा दोस्तों। हम्म, लाल बाल पाल एंड अरबिंदो घोष, अरबिंदो घोष ये एक्सट्रीमिस्ट थे, गरम दल के थे। अगला सवाल के दोस्तों, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। On August 1905 formal proclamation of Swadeshi movement was made, ये करेक्ट है। Boycott of Manchester clothes and Liverpool salt was an agenda, ये दोनों करेक्ट है कि अंग्रेजों की मैनचेस्टर की जो क्लोथ आती है, लिवरपूल से जो नमक आता है, इन सबको अब कोई हिंदुस्तानी इस्तेमाल नहीं करेगा, तभी अंग्रेजों की कमर टूटेगी। पार्टीशन ऑफ बंगाल किस दिन लागू हुआ? 16 अक्टूबर 1905। बंगाल का विभाजन कर दिया गया वेस्ट बंगाल और ईस्ट बंगाल में on the basis of communal line. इनमें से कौन से एक्सट्रीमिस्ट नहीं थे दोस्तों? ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, गोपाल कृष्ण गोखले। सॉरी, ये क्वेश्चन दोबारा से रिपीट हो गया। नाउ इनमें से आपको बताना है करेक्ट ऑप्शन क्या है। Extremist and moderates wanted spread of the movement against partition should be taken beyond Bengal. Surat session of Indian National Congress was a consequences of split due to Swadeshi movement. तो दोस्तों इसका देखिए पहली बात कि मॉडरेट्स कभी नहीं चाहते थे। इसका आंसर यहां बोथ ए एंड बी लिखा है, लेकिन ये इनकरेक्ट है। इसका सही उत्तर होगा ओनली बी, क्योंकि अगर मॉडरेट्स ये चाहते कि Swadesi Movement बंगाल के बाहर जाए तो फिर कभी भी एक्सट्रीमिस्टों से उनकी आपस में टकराव नहीं होती और ना ही कभी स्प्लिट होता सूरत में 1907 में, जिसको लीड किया था रास बिहारी घोष ने, जिसकी अध्यक्षता की थी। तो ओनली बी इसका सही ऑप्शन होगा, ए नहीं होगा। अगर Swadesi Movement दोनों चाहते थे बंगाल के बाहर जाए तब तो कभी भी स्प्लिट नहीं होता, तब तो ये एक ही पेज पर होते।
In which session did Dada Bhai Naoroji declare Swaraj और self government to be the goal of Congress? इनमें से किस सेशन में दादा भाई नौरोजी ने यह डिक्लेयर किया कि कांग्रेस का सिर्फ एक गोल होगा, सेल्फ गवर्नमेंट स्वराज? मतलब पहली बार स्वराज का कॉन्सेप्ट आया हमारे हिंदुस्तान में इस सेशन में। तो इसका सही उत्तर है, जैसा मैंने बताया, Calcutta session 1906 during Swadeshi movement. National Council of Education and System was set up to organize the system of education in 15th of August 1906. बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि National Council of Education and System का निर्माण कब किया गया था? 15 अगस्त 1906 को किया गया था। यह भी दोस्तों हम लोग कर ही चुके हैं, ठीक है, याद रखिएगा ये बोथ ए एंड बी नहीं है, ये बी होगा। इसके लिए आपको अच्छे से पढ़ा होना बहुत जरूरी है कि सूरत स्प्लिट का कारण क्या था, Swadesi Movement क्या था, पार्टीशन ऑफ बंगाल किस तरह अंग्रेजों ने लागू किया था हिंदुस्तान के ऊपर। ये सारी चीजें आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी आप ये सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर पाएंगे। नाउ अगला सवाल के दोस्तों, Swadeshi movement had it genesis in the anti partition movement for Bengal. सीधी बात है, अगर बंगाल का पार्टीशन नहीं होता तो फिर Swadesi Movement आता ही नहीं। Anti partition movement for Bengal के तौर पर ही Swadesi Movement का जन्म हुआ, जीन्स उसकी वहीं से निकल कर आई। The government decision for partition were made in public in 1903, इसकी बात हम कर चुके हैं। The official reason, reason of administration differed from the actual reason that was to check the rising nationalism. देखिए, अंग्रेजों ने बंगाल के विभाजन के पीछे का जो कारण था वो बताया एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब कि बंगाल इतना बड़ा है और बंगाल एक अकेला कंट्रोल नहीं किया जा सकता, बंगाल का डेवलपमेंट नहीं हो रहा गया बंगाल के इतने बड़े एरिया के कारण, इतनी बड़ी पॉपुलेशन के कारण, इसीलिए बंगाल का विभाजन कर रहे हैं। मगर एक्चुअल रीजन ये था कि बंगाल में नेशनलिज्म की, राष्ट्रवाद की गंगा जमुना बहने लगी थी और अंग्रेजों को इसी बात से डर लग रहा था कि हिंदू मुसलमान सब एक गए। बंगाल में अच्छी खासी पॉपुलेशन मुसलमानों की भी थी, हिंदू की भी थी, इसको बांट दो, बंगाली बोलने वाले हिंदुओं को रख दो बंगाल में, वेस्ट बंगाल में, और बंगाली बोलने वाले मुसलमानों को ईस्ट बंगाल में रख दो। The western half was the Hindu dominated region and eastern half was the Muslim dominated region. तो इसका सही उत्तर है ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट सवाल थे Lord Curzon के कार्यकाल के दौर के लिए। उम्मीद है आप लोगों को मेरा पढ़ाने का तरीका, मेरे समझाने का तरीका पसंद आया होगा। अपना प्यार बनाए रखिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए, लोगों को शेयर कीजिए वीडियो को, खासकर उन लोगों को जो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। अलविदा, टेक केयर, जय।